यहाँ जो भी उपस्थित हैं उनसे बिना मांगे, बिना साधना या तपस्या किए और बिना किसी पूजा या विनती के उनका सब कुछ प्राप्त कर अपने ब्रह्म ज्ञान को प्रमाणित कीजिए।
ऐसा तो नहीं मेरी पुत्रियां अपनी विफलता स्वीकार करने के लिए आगे बढ़ रही हैं।
प्रणाम गणेश जी।
सौभाग्यवती भव।
धन्यवाद प्रभु,
आपने बिना मांगे सब कुछ दे दिया।
और उन्होंने तो बस सौभाग्यवती होने का आशीर्वाद दिया है।
अवश्य, और हम दोनों के सौभाग्य तो श्री गणेश ही हैं।
अब तो हम आपकी परीक्षा में सफल हुए ना गणेश जी? बताइए ना प्रभु।
सत्य है, मेरी परीक्षा में तो आप दोनों अवश्य सफल हुई, किंतु उसके परिणाम स्वरूप एक और समस्या उत्पन्न हुई है। ये कैसे तय होगा कि मैं आप दोनों में से किससे विवाह करूंगा?
किसी एक से नहीं पुत्र, तुम्हारा विवाह दोनों से होगा।
क्या?
ये तो विधि के विधान के अनुसार है पुत्र। तुलसी का शाप तुम्हें स्मरण है ना पुत्र?
मेरे पावन प्रेम, मेरे अतुलित स्नेह, मेरे संपूर्ण समर्पण का अपमान करने के लिए तो आपको केवल अपना ब्रह्मचर्य ही भंग नहीं करना होगा होगा अपितु एक नहीं नहीं दो विवाह करने होंगे होंगे अपितु एक नहीं नहीं दो विवाह करने होंगे होंगे।
प्रभु ने तो बिना कुछ कहे ही अपनी हाँ का संकेत दे दिया।
हे प्रभु, हे माहेश्वरी, क्या आप भी मेरी पुत्रियों को गणेश जी की वधुओं और आपकी पुत्र वधुओं के रूप में स्वीकार करते हैं?
सहर्ष स्वीकार करते हैं देवशिल्पी विश्वकर्मा जी।
धन्यवाद प्रभु।
बधाई हो गणेश जी, आपको अनेकों अनेकों बधाइयां।
धनेश जी, आपके विवाह में मैं बहुत नाचूंगा।
मैं शगुन लेकर आती हूँ।
प्रभु, यदि आपकी अनुमति हो तो मैं अपने होने वाले जमाई श्री गणेश जी को शगुन भेंट करना चाहता हूं।
शुभता के इस पल में किस अशुभ का आभास हुआ मुझे?
माता, आपकी कृपा व्यर्थ नहीं जाएगी। नरकासुर असंभव को संभव बनाएगा। नरकासुर असंभव को संभव बनाएगा। देवताओं को धूल चटाऊंगा और स्वर्ग पर अपना एकाधिकार स्थापित करूंगा।
ये कैसा अंधकार छा रहा है स्वर्ग पर?
ये तो उसके आगमन का संकेत लगता है, जो पहुंचता बाद में है, किंतु उसका प्रकोप पहले दिखाई दे जाता है।
अर्थात संकट। सावधान देवगण! देवशिल्पी विश्वकर्मा जी कहाँ हैं? स्वर्ग को उनकी आवश्यकता है। हमें शीघ्र स्वर्ग के सुरक्षा घेरे का निर्माण करना होगा।
प्रभु, माहेश्वरी, अब मुझे आज्ञा दें। कल मैं विवाह की तिथि तय करवाने देवगुरु बृहस्पति के साथ लौटूंगा।
प्रथम पूज्य विघ्नहर्ता गणेश के विवाह की तिथि का तय होना कोई साधारण घटना नहीं है। इसलिए देवगुरु बृहस्पति ही नहीं अपितु देवराज इंद्र सहित अन्य देवी देवताओं को भी आमंत्रित किया जाए।
उचित है प्रभु, मैं स्वयं सभी देवताओं को आमंत्रित करूंगा।
कुछ तो अवश्य हुआ है जिसके कारण मां चिंतित हैं। मुझे उनकी चिंता का कारण ज्ञात करना होगा।
देवशिल्पी विश्वकर्मा जी का कर्तव्य ही सर्वोपरि है। उन्हें यहां होना चाहिए, प्रसन्नता के इन पलों में भी।
देवराज, प्रणाम देवगण। प्रसन्नता की तो बात है देवराज, parvati नंदन गणेश जी, माता parvati और जगत पिता महादेव ने मेरी पुत्रियों को स्वीकार कर लिया है। कल गणेश जी के विवाह की तिथि निकलवाने हम सभी कैलाश पे आमंत्रित हैं। देवगुरु बृहस्पति जी, स्वयं महादेव ने सभी देवताओं को निमंत्रण भेजा है।
ये तो अत्यंत सुखद समाचार है देवशिल्पी विश्वकर्मा जी, किंतु इस समय स्वर्ग पर संकट छाया है और उसकी सुरक्षा हेतु हमें सुरक्षा घेरे का निर्माण करना होगा और वो केवल आप ही द्वारा संभव है।
क्षमा चाहूंगा इंद्रदेव, मैं अपने आनंद में इतना खो गया, मेरा ध्यान ही नहीं गया कि आप सब इतने तनाव में क्यों हैं। क्या संकट छाया है इंद्रलोक पर?
एक शाप मेरे विवाह का मुख्य कारण कैसे बन सकता है माँ?
हम्म, तो ये है तुम्हारे मन में। होनी अपने होने का मार्ग ढूंढ ही लेती है। वो शाप तो बस निमित्त है, क्योंकि रिद्धि सिद्धि से तुम्हारा विवाह होना नियति है। और ऐसा क्यों है, इसका उत्तर तो तुम्हें प्रभु महागणाधिपति से ही मिलेगा। मुझे पूर्ण विश्वास है पुत्र कि वो तुम्हारे मन का संशय दूर कर देंगे।
माँ, मेरी चिंता दूर होने का उपाय तो आपने बता दिया, किंतु आपकी चिंता का क्या कारण है?
समय के साथ वो भी तुम्हें ज्ञात हो जाएगा पुत्र।
आप चिंता मत कीजिए, कैलाश जाने से पूर्व एक ऐसे सुरक्षा घेरे का निर्माण करूंगा जिससे स्वर्ग की सुरक्षा सुदृढ़ हो जाए और शत्रु का बल विफल हो जाए।
हे विश्वकर्मा जी, उसके बाहुबल की हमें कोई चिंता नहीं है। चिंता है उस शक्ति की जो उसने प्राप्त की है।
तो मैं कैलाश जाकर तिथि निकालने के कार्यक्रम को आगे बढ़ाने का निवेदन भी कर सकता हूं।
नहीं देवशिल्पी विश्वकर्मा जी, यह उचित नहीं है। एक दुष्ट और अधर्मी के कारण हम एक मंगल कार्य में विलंब करें, यह हमारी पराजय है। यह करना उचित नहीं होगा। पूरी दृढ़ता से हम उसका सामना करेंगे और युद्ध के बिना किसी भी पड़ाव पर हम हार स्वीकार नहीं करेंगे।
तो मैं अपना कार्य अभी आरंभ करता हूं।
देवशिल्पी विश्वकर्मा जी, आपने अपना कार्य पूर्ण किया। कोई साधारण असुर आपके बनाए सुरक्षा घेरे को भेद नहीं पाता। इस असाधारण असुर से हमें सावधान रहना होगा, इसलिए आप आगे बढ़िए। इस असुर को लौटने पर विवश करने के पश्चात ही हम सभी कैलाश पहुंचेंगे।
हे परम ब्रह्म महागणाधिपति जी, किसी भी कार्य का आरंभ किसी भी प्रकार की दुविधा के साथ कभी नहीं करना चाहिए। कृपया मुझे दर्शन देकर मेरी दुविधा को मिटाने में मेरी सहायता कीजिए। हे प्रभु महागणाधिपति जी, मुझे दर्शन देने की कृपा कीजिए।
नमस्ते ब्रह्मरूपाय विष्णुरूपाय ते नमः। नमस्ते रुद्ररूपाय कलिरूपाय ते नमः। विश्वरूप स्वरूपाय नमस्ते ब्रह्मचारिणे भक्तप्रियाय देवाय नमस्तुभ्यं विनायक। ॐ सिद्धिबुद्धिसहिताय महागणपतये नमः।
प्रणाम प्रभु। मैं ये पूछना चाहता हूँ,
क्या हुआ गणेश, शांत क्यों हो गए? यही मेरे पूर्ण दर्शन है। देवी रिद्धि और देवी सिद्धि महागणाधिपति अर्थात मेरी शक्ति तत्व हैं। इनसे ही मैं संपूर्ण होता हूं, जैसे तुम होगे जब तुम्हारा विवाह देवी रिद्धि और सिद्धि से संपन्न होगा। देवी रिद्धि मुझे ऐश्वर्य और शक्ति प्रदान करती है और देवी सिद्धि उस शक्ति को सिद्धि प्रदान करती है। गणेश, ये तो तुम जानते ही हो, ज्ञान, कला या शक्ति सिद्ध होने पर ही हमारे लिए कारगर बनते हैं। इसलिए रिद्धि बिना सिद्धि नहीं और सिद्धि बिना रिद्धि नहीं, और जब दोनों मिलते हैं तो बनती है बुद्धि।
तो शाप नहीं, मुझे इस कारणवश रिद्धि सिद्धि दोनों से विवाह करना है।
तुम मेरे अंश हो गणेश, और देव शिल्पी विश्वकर्मा पुत्रियां रिद्धि सिद्धि मेरी पत्नियां अर्थात मेरी शक्ति की अवतार हैं। तुम्हें पूर्णता पाने के लिए उनसे निसंकोच विवाह करना चाहिए।
उचित है प्रभु, मेरी दुविधा दूर करने के लिए आपको कोटि कोटि धन्यवाद।
तुम्हारा सदा कल्याण हो गणेश।
किंतु पता नहीं क्यों मुझे ऐसा आभास हो रहा है कि ये इतना सरल नहीं होगा। विघ्नहर्ता के विवाह में विघ्न भी आएंगे।
देवगुरु बृहस्पति जी, समस्त अतिथि आ गए हैं, किंतु देवतागण अभी तक उपस्थित नहीं हुए।
देवराज इंद्र ने वचन दिया था कि वो सभी देवताओं को लेकर अवश्य आएंगे। देवगण आते ही होंगे प्रभु। कहीं उस दुष्ट नरकासुर ने स्वर्गलोक पर आक्रमण के लिए आज का दिन ही तो नहीं चुन लिया।
देवगण, समझा, बिना बताए आ गया ना यहाँ पे। लगता है आप लोग कहीं जा रहे हैं।
और मुझे कहीं जाने के लिए किसी के आदेश की आवश्यकता नहीं है। और स्मरण रहे, कोई चाह कर भी मुझे रोक नहीं सकता।
ना ना ना, मैं नहीं रोकूंगा। पर हां, क्या मैं चाहूंगा वहां तुम सभी को जाना होगा मेरे साथ, मेरी इच्छा से।
कदाचित तुम्हारी ये इच्छा कभी पूर्ण नहीं हो सकती नरकासुर।
ओह, तो साहस का प्रदर्शन कर रहे हो तुम देवराज। मेरा सामना करना चाहते हो तो आओ, करो सामना।
ओह, तो मवेशियों को बांधकर उन्हें हाँकने की तैयारी कर रहे हो। देखो देवगण, एक चरवाहा हमसे युद्ध करने के लिए आया है।
युद्ध नहीं करूंगा, बस हाँक के तुम सभी को ले जाऊंगा यहां से।
उनकी सदा विजय होती है जो अपने ज्ञान का सदुपयोग धीरज और बुद्धिमत्ता से करते हैं।
For more updates, subscribe to our channel, click the show links and enjoy watching the videos.